नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है navin kumar. क्या आप भी patanjali का आटा, सत्तू, तेल, मंजन, पेस्ट, बेसन, काजल, घी, गिलोय, जामुन, करेले, गेहूं का रस, कोई बूटी, जूस या टॉनिक इस्तेमाल करते हैं? ठहरिए, इश्तिहारों पर मत जाइए, अपनी अकल लगाइए, क्योंकि मामला इतना सीधा और सच्चा नहीं है जितना अखबारों में, इश्तिहारों में, टीवी के प्रचारों में या आपके मोबाइल में बताया जा रहा है। बाकी सब छोड़िए, अब तो supremecourt ने भी बोल दिया है कि आटा सत्तू तेल बाबा ramdev patanjali का माल बेचने के लिए पूरे देश को ठग रहा है, झांसा दे रहा है, झूठ बोल रहा है, फर्जीवाड़ा कर रहा है और नरेंद्र modi की सरकार इस ठगी पर आंख मूंदे बैठी है। कोर्ट ने कहा हद होती है बर्दाश्त की, अब हमारा धैर्य टूट रहा है। एक विज्ञापन पर गौर कीजिए जरा मेरे पीछे। इस प्रचार के सबसे ऊपर ही आटा सत्तू तेल शैम्पू सलवारी बाबा पेट पिचकाए नजर आ रहा है। इस विज्ञापन में एलोपैथी यानी अंग्रेजी इलाज पद्धति के बारे में एक से एक बकवास बातें लिखी हुई है। ऐसे सैकड़ों विज्ञापन patanjali छपवाता रहता है। ऐसे विज्ञापनों पर ठग और धूर्त बाबा ramdev के प्रचार से सजी patanjali आयुर्वेद की खाल उधेड़ते हुए देश की सबसे ऊंची अदालत ने पूछा है कि आपकी हिम्मत कैसे होती है हमारे साफ-साफ ऑर्डर के बावजूद अपनी बकवास करने की। यह कैसे चलता रह सकता है? मामले की सुनवाई कर रहे जस्टिस अमानुल्लाह ने ramdev की ठग विद्या पर प्रहार करते हुए कहा कि अब हम सख्त आदेश पारित करने जा रहे हैं। हमें ऐसा इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि आप कोर्ट को उकसा रहे हैं। शब्द पर गौर कीजिए, कोर्ट को उकसा रहे हैं। पूरे देश को धोखा दिया जा रहा है और सरकार आंख मूंद कर बैठी हुई है। supremecourt ने patanjali के लगातार छप रहे भ्रामक विज्ञापनों को अदालत की अवमानना मानते हुए patanjali आयुर्वेद और उसके एमडी आचार्य बालकृष्ण को अवमानना का नोटिस जारी। supremecourt ने patanjali के लगातार छप रहे भ्रामक विज्ञापनों को अदालत की अवमानना मानते हुए patanjali आयुर्वेद और उसके एमडी ramdev के बाद नंबर 2 आचार्य बालकृष्ण को अवमानना का नोटिस जारी कर दिया है। आपको याद हो तो आटा सत्तू तेल बाबा ramdev ने कोरोना काल में इस देश के लाखों लोगों को मौत का डर दिखाकर विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO certified बताकर करोड़ों रुपए की कोरोनिल बूटी बेच डाली थी। बाद में WHO ने सलवारी बाबा का नाम लिए बिना कहा था कि हमने पूरी दुनिया में किसी दवा को कोई सर्टिफिकेट नहीं दिया, यह काम हमारा नहीं है। किसी भी ठग, जालसाज, ढोंगी, फरेबी या बेईमान के दावों के चक्कर में न पड़े। आटा सत्तू शैम्पू बाबा ramdev ने दावा किया था कि उनके प्रोडक्ट कोरोनिल और स्वसारी से कोरोना का इलाज किया जा सकता है। मजाक तो यह है कि आटा सत्तू बाबा ramdev जब पूरे भारत देश को ठग रहे थे तब उनके मंच पर दो केंद्रीय मंत्री मौजूद थे modi सरकार के, नितिन गडकरी और स्वास्थ्य मंत्री harshvardhan.
ramdev ने अपनी धूर्तता को विज्ञान साबित करने के चक्कर में पूरी दुनिया में भारत की नाक कटा डाली थी। भारी फजीहत के बाद आयुष मंत्रालय ने patanjali को कड़ी फटकार लगाई थी और कहा था कि यह नौटंकी बंद कीजिए, हमने कभी आपके दावे का समर्थन नहीं किया है। यह सरासर बकवास है कि patanjali की बूटी को आयुष मंत्रालय का ठप्पा मिला हुआ है। बावजूद इसके ramdev की नौटंकी जारी रही। एक लंबी सूची है ramdev के धूर्त दावों की। 2015 में कंपनी ने इंस्टेंट आटा नूडल लॉन्च करने से पहले Food Safety and Regulatory Authority of India यानी फसाई से लाइसेंस तक नहीं लिया था, जबकि इसके बिना आप कोई डिब्बा बंद प्रोडक्ट लॉन्च कर ही नहीं सकते, कोई नहीं कर सकता। लेकिन देश के कानून से खुद को और patanjali को ऊपर समझने लगे थे आटा सत्तू मैगी बाबा ramdev. patanjali को फूड सेफ्टी के नियम तोड़ने के लिए लीगल नोटिस का सामना करना पड़ा था। ramdev की धूर्तता का आलम यह है कि वह देश के जवानों को भी घटिया प्रोडक्ट बेचने से बाज नहीं आते। और यह कोई मैं नहीं बोल रहा हूं। 2015 में सेना की कैंटीन स्टोर्स डिपार्टमेंट सीएसटी जिसको कहते हैं, उसने patanjali के आंवला जूस को पीने के लिए अनफिट बताया था। इसके बाद सीएसटी कैंटीन ने अपने सारे स्टोर से patanjali के आंवला जूस को हटा लिया था। 2015 में ही हरिद्वार के लोगों ने patanjali घी में फंगस और अशुद्धियां मिलने की शिकायत की। आपको पता ही होगा patanjali का हेडक्वार्टर हरिद्वार ही है, वहां भी ठीक-ठाक माल नहीं बेच पाते। इससे भी आगे की patanjali की धूर्तता देखिए, इसको हाइट कहते हैं, ऊंचाई। 2018 में फसाई ने patanjali की एक ऐसी जालसाजी पकड़ी जिसके लिए किसी भी देश में इसके प्रमोटरों को जेल में डाल दिया जाता। लेकिन ramdev के प्रचार वाली कंपनी का जलवा है साहब। हुआ यह था कि patanjali ने मेडिसिनल प्रोडक्ट गिलोय घनवटी पर एक महीने आगे की मैन्युफैक्चरिंग डेट छाप डाली। बहुत ऊंचा प्रोडक्ट है गिलोय, बार-बार बात करते हैं, मतलब बाजार में उतारने के एक महीने के बाद की तारीख कभी सुना है आपने? इसके अलावा आटा सत्तू शैम्पू बाबा ramdev patanjali के प्रोडक्ट से कैंसर, एड्स और होमोसेक्सुअलिटी तक ठीक करने के दावे को लेकर विवादों में रहे। supremecourt ने साफ कहा था कि हम इसको स्वीकार नहीं कर सकते, लेकिन patanjali की धूर्तता, मक्कारी और जालसाजी की इंतहा यह है कि supremecourt के साफ निर्देशों के बावजूद वो नहीं माना। 21 नवंबर 2023 को हुई सुनवाई में जस्टिस अमानुल्लाह ने कहा था कि patanjali को सभी भ्रामक दावों वाले विज्ञापनों को तुरंत बंद करना होगा। Immediately was the word. Court ने फटकार लगाते हुए कहा था कि हम ऐसे किसी भी उल्लंघन को बहुत गंभीरता से लेंगे और हर एक प्रोडक्ट के झूठे दावे पर 1 करोड़ तक का जुर्माना लगा सकता है कोर्ट। अगर कोर्ट सच में अपनी बात पर अड़ गया ना, तो patanjali की दुकानें और फैक्ट्रियां नीलाम हो जाएंगी हर्जाना भरने में।
ramdev के टुच्चेपन के इतने किस्से हैं कि पूछिए मत। इस धूर्त ने कोरोना काल में जनता की सेवा करते हुए अपनी जान गंवाने वाले डॉक्टरों तक का मजाक उड़ाया। डॉक्टरों की टर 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 कहते हुए खिल्ली उड़ाई थी। लोगों को योग सिखाते हुए ramdev ने मंच से कहा था कि vaccine लगाने के बाद भी हजार डॉक्टरों की मौत हुई। डॉक्टरों का मजाक उड़ाते हुए ramdev ने कहा था कि जो खुद को ना बचा पाए तो कैसी डॉक्टरी। लेकिन बेशर्मी की हद देखिए, ramdev ने देश के लाखों डॉक्टरों को नीचा दिखाते हुए कहा था कि डॉक्टर बनना है तो स्वामी ramdev जैसा बन, जिसके पास कोई डिग्री ही नहीं है और सबका डॉक्टर है। इसके बाद इंडियन मेडिकल एसोसिएशन, सबसे बड़ी संस्था डॉक्टरों की, उसने पूरे देश में इलाज रोकने की चेतावनी दे डाली। इस चिट्ठी में आईएमए ने तत्कालीन स्वास्थ्य मंत्री harshvardhan को लिखा था कि बाबा एलोपैथी को बकवास और दिवालिया साइंस कह रहे हैं। इससे पहले कोरोना के लिए बनाई गई अपनी दवा की लॉन्चिंग के दौरान भी ramdev ने डॉक्टर्स को हत्यारा कहा था। कार्यक्रम में स्वास्थ्य मंत्री भी मौजूद थे। सभी इस बात को जानते हैं कि बाबा ramdev और उनके साथी बालकृष्ण बीमार होने पर खुद एलोपैथी इलाज लेते हैं। इसके बाद भी अपनी अवैध दवा को बेचने के लिए वो लगातार एलोपैथी के बारे में भ्रम फैला रहे हैं। इससे एक बड़ी आबादी पर असर पड़ रहा है। आईएमए ने लिखा था कि ramdev ने दावा किया रेमडेसिविर, फेविफ्लू और डीजीसीआई से अप्रूव्ड दूसरी दवाइयां लेने की वजह से लाखों लोगों की जान गई। उन्होंने drugs controller general of India यानी डीजीसीआई और स्वास्थ्य मंत्री की साख को चुनौती दी है। यह भ्रम फैलाने और लाखों लोगों की जान खतरे में डालने के लिए बाबा ramdev पर मुकदमा चलाया जाना चाहिए। ramdev के मानसिक दिवालियेपन पर टिप्पणी करते हुए आईएमए ने लिखा था कि ramdev ने फेविपिराविर को बुखार की दवा बताया है। इससे पता चलता है कि मेडिकल साइंस को लेकर उनका ज्ञान कितना कम है। मामला कोर्ट में गया और कोर्ट ने patanjali को कड़ी चेतावनी दी। कोर्ट ने कई मौकों पर कहा कि patanjali के दावे बहुत भ्रामक हैं और इस पर तुरंत रोक लगनी चाहिए। आप करोड़ों लोगों के भरोसे से, उनकी आस्था से खिलवाड़ नहीं कर सकते। लेकिन हिम्मत देखिए, और ये मेरे नहीं supremecourt के शब्द हैं कि हिम्मत कैसे होती है आपकी। न ramdev ने patanjali का माल बेचने के लिए अपनी धूर्तता बंद की और ना ही patanjali ने इस धूर्त का इस्तेमाल बंद किया। ये भारत देश है मेरा। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट, आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। व्हाट्सएप चैनल को ज़रूर फॉलो कर लीजिए और अगर फेसबुक पर हमारा वीडियो देखते हैं तो मुझे पता है आप इंतज़ार करते रह जाते होंगे, वीडियो नहीं आता होगा। फेसबुक ने नोटिफिकेशन भेजना बंद कर रखा है, बहुत सारे दर्शकों की शिकायतें हैं। आप प्लीज़ यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।